जय हिंद साथियों, Nalanda IAS Academy के इस ऑनलाइन सेशन में आप लोगों का स्वागत है। अभी न्यूज आई है कि इंडिया जो है रशिया के एडवांस S-500 missile system का जो है पहला बायर हो सकता है। ये न्यूज जो है रशिया के डेप्टी पीएम Yury Borisov साहब ने जो है दिया है, ठीक है। ये न्यूज हमें Russian state news agency T A S S यानी कि तास के हवाले से मिली है कि इंडिया जो है वो फर्स्ट बायर हो सकता है क्योंकि रशिया ऐसा चाहता है। आपको पता ही होगा कि, अ, इंडिया ने जो है S-400 के जो हैं, अ, 5 सेट्स जो हैं खरीदे हैं, राइट। और अब इसी क्रम में रशिया चाहता है कि इंडिया जो है S-400 के साथ साथ S-500 भी जो है परचेज करे। मैं आपको बताऊं, इस डील पर जो है चाइना की नज़र है और टर्की की नज़र है। ये दोनों देश भी जो है S-500 खरीदने के इच्छुक हैं, राइट। लेकिन रशिया जो है S-500 को सिर्फ इंडिया को जो है फिलहाल देने के लिए जो है इंटरेस्टेड जो है वो लग रहा है। अब सवाल ये है कि s 500 missile system क्या है? तो s-500 missile system जो है वो anti craft missile system है, जो रशिया का काफी एडवांस न्यू जनरेशन वाला missile system है और ये सरफेस टू एयर बेस्ड पर जो है काम करता है, राइट। क्लियर है। इसके दो नाम और हैं, वो क्या है? वो है प्रोमिथस और ट्रायम्फेटर, ठीक है। तो जब मैं प्रोमिथस की बात करता हूं तो इसके बारे में मैं आ, एक बात आप लोगों को बता देना चाहता हूं। वो क्या है? वो ये है कि प्रोमिथस जो है वो ग्रीक गॉड हैं और ये अग्नि के देवता हैं, फायर गॉड हैं, ठीक है। तो मिसाइल से आग निकलती है तो आप बहुत आराम से इसे जोड़ सकते हैं। और दूसरा जो नाम है, इसका नाम जो है वो क्या है? ट्रायम्फेटर एम, ठीक है। ये भी S-500 का जो है नाम है, आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। ये कहां से लॉन्च किया गया है? तो ये कास्पुतिन यार से जो है लॉन्च किया गया है, ठीक है। ये रशिया का जो है आपका, अ, रॉकेट लॉन्च स्टेशन है, ठीक है। 1946 में इसकी स्थापना की थी और ये वोल्गोग्राद के पास है, राइट। तो ये ध्यान रखना है आपने, कभी भी अगर UPSC आपसे क्वेश्चन पूछे कि कैपुस्तिन यार, और वैसे अगर आप ध्यान दें तो नाम से ही पता लग जाता है कि ये रशियन जो है एक जगह है, राइट। जो s-500 missile system जो है ये किन किन चीज़ों को टारगेट कर सकती है? तो ये, आ, हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टारगेट कर सकती है, ठीक है, बैलिस्टिक मिसाइल को टारगेट कर सकती है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल यानी यूएवी को टारगेट कर सकती है, F-35 stealth aircraft जो कि यूएस का जो काफी एडवांस लेवल का माना जाता है उसको भी जो है ये टारगेट कर सकती है। अभी भी कुछ लोग सोचते होंगे कि ये एंटी missile system क्या होता है। जरा देखिए, सपोज कीजिए कि, आ, ये इंडिया है, ठीक है, और हमें जो है चाइना ने जो है क्या किया, एक, अ, इंडिया के लिए एक मिसाइल छोड़ दिया, ठीक है, और हमारे पास जो है अभी, अ, ठीक है S-400 है, तो इसका जो रडार जो है फटाफट जो है ये सेंस कर लेगा कि यहाँ से मिसाइल आ रहा है और वो इसे डिस्ट्रॉय करने के लिए जो है अपने मिसाइल भेज देगा, राइट। तो इसे बोलते हैं एंटी missile system, ठीक है। तो मिसाइल पर जो है मिसाइल फेंक कर जो है क्या करना, उसको नष्ट कर देना, उसको खत्म कर देना, उसको डिस्ट्रॉय कर देना, ठीक है। अब अगला सवाल है वो ये कि क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, जैसा कि नाम से पता चल रहा है क्रूज, ठीक है, तो जहाज को बोलते हैं क्रूज, नहीं तो जहाज जो है पानी पर ऐसे ऐसे चल रहा होता है। तो जो मिसाइल जो है जिस तरीके से चले, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं आपका क्रूज मिसाइल बोलते हैं। वहीं जो नाम है बैलिस्टिक मिसाइल जो है, बैलिस्टिक मिसाइल जो है पहले ऊपर जाता है, आकाश में जाता है और फिर जो है जमीन की यानी कि अर्थ की ग्रेविटी को यूज करते हुए नीचे आता है और अपने टारगेट को हिट करता है। इसे क्या बोलते हैं, बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं, ठीक है। तो ये दो तरह के मिसाइल होते हैं, बैलिस्टिक और क्रूज। इसके अलावा एक जो सिक्योरिटी थ्रेट के रूप में जो है ये आ रहा है यूएवी, ठीक है, यानी कि अनमैंड एरियल व्हीकल। ये क्या होते हैं, इसमें कोई पायलट जो है इस एयरक्राफ्ट को नहीं चला रहा होता, इसमें नाम से पता चल रहा है अनमैंड है ये, इसमें जो है आ, ये कोई आदमी नहीं चलाएगा, कोई पायलट नहीं चलाएगा। ये जो है आपके ड्रोन आपने सुना होगा, जैसे इसका सबसे जो हम डे टू डे लाइफ में जो यूज़ करते हैं वो है ड्रोन। तो ड्रोन का फ़ायदा क्या होता है कि अगर कहीं दुश्मन देश में फंस जाए, जैसे अभी आपको याद होगा कि हमारे जो है विंग कमांडर अभिनंदन साहब जो है वो मतलब कि फंस गए थे, ठीक है। तो इस तरह की दुर्घटना ना हो, इस तरह के एक्सीडेंट ना हो, तो यूएवी से आप ये इंश्योर कर सकते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा जो एफ थर्टी फाइव जो है स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है, जो कि रडार में भी जल्दी नहीं आता, इसकी बनावट इस तरह की होती है, ठीक है, तो उस तरह के एडवांस एयरक्राफ्ट सिस्टम को भी एस फोर हंड्रेड या एस फाइव हंड्रेड जैसे एंटी missile system से हिट किया जा सकता है। क्योंकि आज जो है अपनी सिक्योरिटी को दुरुस्त करना सबसे बड़ा चैलेंज है सभी देशों के सामने। तो इंडिया इस चीज़ को समझ रहा है, क्योंकि हम जो है एक तरफ जो है हमारे पास चाइना है और एक तरफ पाकिस्तान है, और दोनों से जो है हमारी सिक्योरिटी को काफ़ी खतरा है। और इसके अलावा डे टू डे लाइफ में जो है you know international relation system के बारे में एक बात, एक बात आप जानते हैं, ना तो कोई परमानेंट फ्रेंड होता है ना कोई परमानेंट एनिमी होता है। तो आपको जो है देखे और अनदेखे दोनों दुश्मनों से सावधान रहना पड़ेगा। तो इसके लिए जो है एस फोर हंड्रेड या S five hundred missile system जो है ये हमारी जो है सिक्योरिटी नेसेसिटीज को पूरा करती हैं। अब एक बात और बताना चाहता हूं, वो ये कि ये जो S five hundred anti missile system जो है, ठीक है, ये जैसे ही आपको पता है कि एडवांस है, तो एडवांस होने का मतलब कि क्या मतलब है कि वो ये कि इसमें S three hundred, S three fifty और एस फोर हंड्रेड जो पिछले जो वर्जन है उनका जो है ये इंटीग्रेटेड वर्जन है, ठीक है। जो जो इसमें क्वालिटीज थी वो एस फाइव हंड्रेड में है और बल्कि उसमें एडवांस है। तो आपके मन में आएगा कैसे एडवांस है, जरा उसको देखें। तो जरा छोटा सा देखें, ये जो है आपका फोर हंड्रेड, अ, एस फोर हंड्रेड की बातें कर रहा है और ये जो है S five hundred missile system की बात कर रहा है, ठीक है जी। तो रेंज जो है इसका फोर हंड्रेड किलोमीटर है, नाम से पता चल रहा है, तो आपके लिए आसानी है, ठीक है। वहीं एस फाइव हंड्रेड जो है इसको सिक्स हंड्रेड किलोमीटर तक की इसकी रेंज है, ठीक है, तो रेंज बढ़ गई, राइट, ठीक। फिर स्पीड की बात करें तो स्पीड जो है इसकी 4.8 किलोमीटर है और इसकी जो है 5 किलोमीटर। आप सोचेंगे 0.2 किलोमीटर है, लेकिन ये पर सेकंड है, फिर you know पर मिनट और पर आवर में जो है इसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी बढ़ जाती है। तो ये जो छोटा सा डिफरेंस है ये बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो स्पीड वाइज भी, स्पीड वाइज भी जो है ये काफ़ी एडवांस है। एंड कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट में तो और एडवांस हो जाता है ये, ठीक है। जहां इसकी जो कॉस्ट है एस फोर हंड्रेड की वो है 300 मिलियन पर फायर यूनिट जो है, ठीक है, इसका कॉस्ट है। वहीं इसका जो है डबल है, 600 मिलियन डॉलर जो है पर फायर यूनिट है इसका, तो पूरा डबल है। इस एंटी you know जो एस फाइव हंड्रेड जो missile system जो है, एंटी सैटेलाइट मिसाइल भी है इसमें, ठीक है। ये जो है लोअर आपका जो ऑर्बिट जो है वहाँ पर अगर कोई सैटेलाइट हो तो उसको भी हिट कर सकता है, राइट। आज के टाइम में जो है आप किसी भी कंट्री के सैटेलाइट को हिट कर देते हैं तो उसके जो है सारी जो कम्युनिकेशन है, बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो सब खत्म हो जाती हैं। वो एक कोई भी कंट्री जो है अपने बाकी नीचे के लोगों से जो है या अपने बाकी लोगों से जो है क्या नहीं कर पाएगी, कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो सैटेलाइट सिस्टम को बचाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्योंकि ये जो है मतलब वहाँ तक मार करती है, तो यानी कि हम इस सिस्टम के थ्रू अपने सैटेलाइट को भी बचा सकते हैं और दुश्मन के सैटेलाइट को हिट कर सकते हैं, ठीक है। इसके कंपैरिजन में जो है मतलब एस फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड की जो तुलना जो है किससे होती है, तो एस फोर हंड्रेड और फाइव हंड्रेड की तुलना जो है कंपैरिजन जो है वो किससे होती है, वो इसराइल के जो है आयरन डोम से होती है। आयरन डोम नाम सुना होगा आपने, ठीक है। अभी हाल ही में जो है इसराइल पैलेस्टाइन की जो लड़ाई चल रही थी उसमें जो है जो टसल चल रहा था, तो उसमें जब वहाँ के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने काफ़ी सारे जो है मिसाइल जब इसराइल पर जो है बरसाए, जब उन्होंने रॉकेट लॉन्चर से रॉकेट मारे, ठीक है, तो उन्होंने जो क्या कर लिया, इसी आयरन डोम से जो है अपने आप को बचाया। वहीं यूएस की बात करें तो यूएस का जो सिस्टम है उसका नाम है थार्ड, तो थार्ड missile defense system जो है यूएस का है और आयरन डोम जो एंटी रॉकेट सिस्टम जो है वो इसराइल का है, ये आपने ध्यान रखना है। और UPSC तो थार्ड वाला जो है क्वेश्चन पूछ भी चुका है, ठीक है, ध्यान रखना है आप लोगों ने। आज इंडिया की सिक्योरिटी को देखते हुए जो है हमने ये जो एस फोर हंड्रेड लिया है ये पाकिस्तान और चाइना को ध्यान में रख कर लिया है, ठीक है, क्लियर है। अब मैं एक सवाल आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि एक तरफ जो है इंडिया ने जो है अभी एस फोर हंड्रेड का जो है ऑर्डर दिया है, वहीं दूसरी तरफ जो है रशिया जो है अब five hundred, S five hundred जो है डेवलप कर चुका है। तो कहीं हम जो है हमने से चूक तो नहीं हो गई है, कहीं हम जो है मतलब कि ओल्ड वर्जन वाले missile system को तो नहीं परचेज कर रहे हैं? आपकी क्या राय है इसके बारे में, तो कमेंट बॉक्स में जो है ज़रूर बताएं। तो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें और हमारे चैनल को जो है क्या करें, Subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you very much, God bless you all, जय हिंद।